नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं वीरत दुबे। आइए जानते हैं बुकर पुरस्कार 2022 के बारे में। बुकर पुरस्कार 2022 घोषित किए जा चुके हैं। इस वर्ष यह पुरस्कार श्रीलंकाई लेखक Shehan Karunatilaka को उनकी किताब the seven moons of Maali Almeida के लिए मिला है। Shehan Karunatilaka अपने रॉक गीतों, पटकथाओं और यात्रा संस्मरणों के लिए जाने जाते हैं। यह करुणातिलका का दूसरा उपन्यास था और यह उपन्यास युद्धग्रस्त श्रीलंका पर आधारित एक व्यंग है। यह उपन्यास एक वॉर फोटोग्राफर के जीवन के इर्द गिर्द घूमता है जो अपने जीवन काल में एक पत्रकारिता मिशन पर जाता है। करुणातिलका को पुरस्कार राशि के रूप में पचास हजार यूरो प्रदान किया जाएगा। इस वर्ष के निर्णायक मंडल में सांस्कृतिक इतिहासकार नील मैग्रेगर, अकादमिक शाहिदा बारी, इतिहासकार हेलन कैस्टर, आलोचक एम जॉन हैरिसन और लेखक एलन माबनकौ थे। इस पुरस्कार को उन्नीस सौ उनहत्तर से 2001 तक फिक्शन के लिए बुकर पुरस्कार और 2002 से 2019 तक मैन बुकर पुरस्कार के रूप में जाना जाता था। यह एक साहित्यिक पुरस्कार है जो हर साल अंग्रेजी में लिखे गए और यूनाइटेड किंगडम या आयरलैंड में प्रकाशित होने वाले सर्वश्रेष्ठ उपन्यास के लिए दिया जाता है। बुकर मैकेनिकल लिमिटेड कंपनी द्वारा उन्नीस सौ उनहत्तर में जब पुरस्कार बनाया गया था तब केवल राष्ट्रमंडल, आयरिश और दक्षिण अफ्रीकी और बाद में जिम्बाब्वे नागरिकों द्वारा लिखे गए उपन्यास पुरस्कार के लिए प्रतिस्पर्धा करते थे। 2014 में इस पुरस्कार का विस्तार अंग्रेजी भाषा के किसी भी उपन्यास तक कर दिया गया था। इसी प्रकार अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार अंग्रेजी में अनुवादित और यूके या आयरलैंड में प्रकाशित एक पुस्तक के लिए दिया जाने लगा। वर्ष 2022 का पुरस्कार गीतांजलि श्री के उपन्यास टॉम्ब ऑफ सैंड के अंग्रेजी अनुवाद को मिला था। इनसे पहले भारतीय मूल के वी एस नायपॉल को इन अ फ्री स्टेट 1971, सलमान रुश्दी को मिडनाइट्स चिल्ड्रन के लिए 1981 में, अरुंधति राय को the God of small things उन्नीस सौ सत्तानवे में, किरण देसाई को द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस 2006 में और अरविंद अडिगा को द व्हाइट टाइगर 2008 के लिए बुकर पुरस्कार प्राप्त हो चुका है।